नमस्कार। उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय आपका हार्दिक अभिनंदन व स्वागत करता है। आज की योग की कक्षा में मैं नीता देवलिया, मेरे साथ मेरी सहयोगी पूजा पलड़िया हैं। आज के अभ्यासों में, योग की कक्षा में किए जाने वाले अभ्यासों में प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। उससे पूर्व कुछ नियमों को जान लें। प्राणायाम का अभ्यास आप सुबह खाली पेट करें या भोजन के पाँच से छः घंटे बाद ही अभ्यास करें। ध्यान रहे, प्राणायाम का अभ्यास स्वच्छ व खुले वातावरण में प्रातःकाल के समय ही किया जाए। प्रातःकाल के समय वातावरण में नेगेटिव आयंस रहते हैं जो आपकी बॉडी के लिए अच्छे रहते हैं। यदि संभव ना हो सके तो यह अभ्यास सूर्यास्त के बाद भी किया जा सकता है, परंतु ध्यान रहे वातावरण दूषित या प्रदूषित ना रहे। स्वच्छ स्थान पर ही प्राणायाम का अभ्यास करके आप इसका लाभ पा सकते हैं। अभ्यास के दौरान आपके वस्त्र ढीले रहें, इन सामान्य बातों का ध्यान दें। अभ्यास करने के बाद भी आपको ध्यान में रखना है, तुरंत भोजन या स्नान ना करें। कम से कम आधे या एक घंटे तक बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल होने के बाद ही आपको अभ्यास करना है। तो आइए प्राणायाम की कुछ विशेष बातें हम जान लें। प्राणायाम करने से पूर्व आपको पता होना चाहिए कि पूरक अर्थात श्वास लेना यह प्राणायाम की क्रिया में सबसे मुख्य होता है। रेचक श्वास छोड़ना यह भी प्राणायाम की क्रिया में मुख्य होता है। कुंभक दो प्रकार से किया जाता है, जिसमें आप अपनी श्वास को रोकते हैं। अगर श्वास को भीतर रोकते हैं तो अंतः कुंभक, बाहर रोकेंगे तो बाह्य कुंभक। इन विशेष बातों का आपको आज की प्राणायाम की कक्षा से पूर्व ध्यान देना है। प्राणायाम का अभ्यास करके आप अपने प्राणों का विस्तार करते हैं। तो इस प्राणायाम की कक्षा में प्राणायाम का अभ्यास करते हुए आप विभिन्न विधियों के साथ इनहेलेशन और एक्सहेलेशन का अभ्यास करते हैं, जो आज की कक्षा में आपको बताया जाएगा। आज प्राणायाम का अभ्यास हम करेंगे, दो प्राणायामों की अभ्यास हम करेंगे। पहला प्राणायाम अनुलोम विलोम प्राणायाम, दूसरा सूर्यभेदी प्राणायाम का अभ्यास हम करेंगे। प्राणायाम के अभ्यास के लिए सबसे पहला अभ्यास अनुलोम विलोम प्राणायाम का हम करेंगे। प्राणायाम के किसी भी अभ्यास के लिए आपको ध्यानात्मक आसन में बैठना होता है। तो सबसे पहले आप किसी भी ध्यानात्मक आसन में आकर बैठ जाएं, जिसमें भी आप सहज महसूस करें। सबसे सरल सुखासन, अर्ध पद्मासन या पद्मासन। पद्मासन में आकर स्थिति आप देख सकते हैं।
दोनों हाथों को घुटनों के ऊपर चिन्ह मुद्रा में आप रखेंगे। अनुलोम विलोम प्राणायाम के लिए आपको दाएँ हाथ का उपयोग करना होगा। उसके लिए आप विशेष मुद्रा नासाग्र मुद्रा बनाएँगे। नासाग्र मुद्रा करते हुए आपकी इंडेक्स फिंगर, मिडिल फिंगर माथे के ऊपर रहेगी, आईब्रो सेंटर के ऊपर। लेफ्ट थंब का यूज़ आपको राइट नॉस्ट्रिल के लिए करना है और लेफ्ट नॉस्ट्रिल के ऊपर आपकी रिंग फिंगर रहेगी। दोनों उंगलियों का उपयोग हम करेंगे प्राणायाम के अभ्यास में। इस प्राणायाम का अभ्यास में सबसे पहले बाईं नासिका से आपको श्वास लेना है। बाईं नासिका को बंद करते हुए दाईं नासिका से श्वास छोड़नी है। पुनः धीरे से दाईं नासिका से ही श्वास भरनी है। दाईं नासिका को बंद करते हुए बाईं नासिका से श्वास छोड़ेंगे। धीरे से वापस। यह आपका अनुलोम विलोम का एक चक्र था। तो आइए इस चक्र को हम तीन से पांच बार करेंगे। पुनः धीरे से दाएं हाथ से नासाग्र मुद्रा बनाएंगे। Index finger, middle finger eyebrow centre के ऊपर, अंगूठा दाईं नाक के ऊपर, आपकी रिंग फिंगर आपकी बाईं नाक के ऊपर। हमेशा अनुलोम विलोम का अभ्यास आप बाईं नासिका से करेंगे और अंतिम अभ्यास आपका बाईं नासिका से ही खत्म होगा। प्रारंभ करेंगे बाईं नासिका से श्वास लेते हुए बाईं को बंद करके दाईं से श्वास छोड़ेंगे। दाईं नासिका से धीरे से श्वास भरते हुए बंद करते हुए बाईं नासिका से छोड़ेंगे। इस अभ्यास को जारी करेंगे तीन से पांच बार। अनुलोम विलोम प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। अनुलोम विलोम अर्थात अल्टरनेट ब्रीदिंग आपको करनी है। आप इसमें लेफ्ट से सांस लेते हैं, राइट नॉस्ट्रिल से एक्सहेल, पुनः राइट नॉस्ट्रिल से इनहेल और धीरे से लेफ्ट नॉस्ट्रिल से एक्सहेल करते हैं। दूसरा चक्र जब आप प्रारंभ करते हैं, ध्यान रहे पुनः बाईं नासिका से ही आप श्वास लेकर प्रारंभ करेंगे और अंतिम चक्र में श्वास आपको बाहर छोड़नी होती है, जो भी आपकी बाईं नासिका के द्वारा ही बाहर होगी। तीन से पांच चक्र पूरा करेंगे।
शुरुआत में जब आप अभ्यास करते हैं, आपके श्वास लेने का, श्वास को भीतर रोकने का भी आप अभ्यास कर सकते हैं, इसमें जोड़ सकते हैं इस अभ्यास को। धीरे से अंतिम अभ्यास आप करेंगे। अभ्यस्त होने के बाद आप धीरे-धीरे एडवांस प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिसमें आपको अंतर कुंभक और बाह्य कुंभक का उपयोग करना है। दोनों कुंभक आप लगाते हैं। धीरे से वापस आएंगे। प्रारंभ में आपको बिना कुंभक के अभ्यास करना चाहिए। शुरुआत में आप वन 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 का रेशियो रख सकते हैं। श्वास लेते हुए वन का रेशियो, श्वास छोड़ते हुए वन का रेशियो, धीरे धीरे रेशियो बढ़ाया जा सकता है, जिसमें आप श्वास लेते हैं, श्वास को अंदर ही रोकते हैं, श्वास छोड़ते हैं, श्वास को बाहर ही रोकते हैं। आपको बताया गया था अंतर कुंभक और बाह्य कुंभक। तो आइए अंतर कुंभक व बाह्य कुंभक के साथ इसका अभ्यास कैसे करना है ये जानें। नासाग्र मुद्रा बनाते हुए दाएं हाथ की धीरे से बाएं नासिका से आपको श्वास अंदर भरनी है। श्वास को भीतर ही रोकना है। बाईं नाक को बंद कर लें, श्वास को भीतर ही रोकें। धीरे से क्षमता अनुसार दाईं नाक से श्वास छोड़नी है। श्वास को बाहर ही रोकें। यथासंभव जितना देर आप होल्ड कर सकते हैं। पुनः दाईं नासिका से आपको श्वास भरनी है। वह श्वास को भीतर ही रोकना है। यथासंभव जितनी देर आप रोक सकते हैं। धीरे से अंतिम बार बाईं नासिका से आपको श्वास छोड़नी है। वह श्वास को यथासंभव बाहर रोकना है। धीरे से हाथों को रिलीज करते हुए चिन्ह मुद्रा की स्थिति में अंतर कुंभक व बाह्य कुंभक का कर अभ्यास करते हुए आप बंधों का प्रयोग भी कर सकते हैं। जब आप अंतर कुंभक या बाह्य कुंभक करते हैं, आपको जालंधर बंध व मूल बंध का अभ्यास करना है। अभ्यास कैसे करना है एक बार आप देखेंगे। जब आप अंतर कुंभक या बाह्य कुंभक श्वास अंदर या बाहर रोकते हैं तो आपको सबसे पहले मूल बंध लगाना है।
मूलाधार के भाग का संकुचन, धीरे से जालंधर बंद, गले का संकुचन इस प्रकार से आपको करना है। कॉन्ट्रैक्ट करते हुए चिन को आपको चेस्ट की ओर लगाते हुए श्वास को अंदर या बाहर अंतिम स्थिति में रोकना है। धीरे से यथासंभव जितना संभव हो सके वापस आएंगे। जालंधर बंद हटाते हुए, मूल बंद हटाते हुए पुनः आप अभ्यास कंटिन्यू कर सकते हैं। इस प्रकार से शुरुआत में जब आप अनुलोम विलोम का अभ्यास करें, आपका रेशो वन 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 का रहे। आप जितनी देर सांस लेते हैं उतनी देर आपको श्वास अंदर रोकनी है, अंतर कुंभक। उतनी ही देर आपको श्वास छोड़नी है और उतनी ही देर आपको श्वास बाहर ही रोकनी है। शुरुआत में आप धीरे धीरे वन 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 का रेशो रखेंगे। ये रेशो बढ़ाकर वन टू वन वन आप करेंगे और जो इसकी अंतिम स्थिति होती है वन फोर टू टू का आप रेशो रखते हैं। अनुलोम विलोम का अभ्यास आपने किया तो आइए इस प्राणायाम के लाभों की चर्चा करें। यह शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा में वृद्धि करता है, रक्त की शुद्धि करता है। यह अभ्यास शरीर में प्राण ऊर्जा का संचार करता है, प्राण ऊर्जा के अवरोधों को दूर करता है, निम्न स्तर के तनाव व चिंता को कम करता है, इड़ा व पिंगला नाड़ी के बीच संतुलन स्थापित करता है। अनुलोम विलोम करते समय कुछ सावधानियां हमें ध्यान में रखनी है। प्राणायाम के अभ्यास के दौरान मुंह से श्वास प्रश्वास नहीं करना है। प्राणायाम के दौरान जल्दी जल्दी श्वास लेना या छोड़ना नहीं है। सामान्य या दीर्घ श्वास रखें। श्वास लेते व छोड़ते समय किसी भी प्रकार की आवाज़ ना आए। लयबद्धता आपको रखनी है। इसी के साथ अगला अभ्यास हम करेंगे सूर्यभेदी प्राणायाम का। सूर्यभेदी नाम से ही मालूम होता है, सूर्य नाड़ी द्वारा इसका अभ्यास किया जाता है। इसके लिए पुनः दाएं हाथ से नासाग्र मुद्रा बनाएं। आपकी index finger, middle finger eyebrow centre के ऊपर, आपका थंब राइट नॉस्ट्रिल के ऊपर, रिंग फिंगर लेफ्ट नॉस्ट्रिल के ऊपर। इस अभ्यास के दौरान आपको दाईं नासिका से सूर्य नाड़ी से श्वास भरनी है।
यथासंभव जितनी देर हो सकता है अंतर कुंभक लगाएं। आप चाहें इसी अभ्यास में क्षमता अनुसार अभ्यस्त होने के बाद मूल बंद व जालंधर बंद भी लगा सकते हैं। धीरे से दाईं नासिका से ही आपको श्वास बाहर छोड़नी है। अभ्यास जारी रखेंगे। तीन से पांच राउंड अभ्यास करेंगे इसका। सूर्यभेदी प्राणायाम। बाएं बाईं नासिका बंद रहे, केवल दाईं नासिका से ही आपको श्वास लेनी है, दाईं नासिका से ही आपको श्वास छोड़नी है, अर्थात सूर्य नाड़ी से ही आपको श्वास प्रश्वास करना है। धीरे से वापस आएंगे। अंतिम अभ्यास, अंतिम चक्र के बाद अभ्यस्त होने के बाद धीरे धीरे आप इसी में बंधों को भी जोड़ सकते हैं। एक अभ्यास बंध के साथ हम करेंगे, एक चक्र पूरा करेंगे बंध के साथ। धीरे से नासाग्र मुद्रा बनाते हुए पुनः अंतिम चक्र का अभ्यास। दाईं नासिका से श्वास भरते हुए धीरे से श्वास को भीतर ही रोकें। मूल बंध का अभ्यास, जालंधर बंध का अभ्यास। यदि सुविधा ना हो तो आप अपना हाथ हटाकर घुटने के ऊपर भी रख सकते हैं, अन्यथा इसी प्रकार से आप रख सकते हैं। जितनी देर आप होल्ड कर सकते हैं क्षमता अनुसार करेंगे। पुनः नासाग्र मुद्रा बनाते हुए धीरे से मूल बंध हटाएंगे, जालंधर बंध हटाते हुए सामने की ओर पुनः दाएं नासिका से आपको श्वास छोड़नी है। एक चक्र का अभ्यास हमने किया, श्वास को बाहर ही रोकना है, नासाग्र मुद्रा हटाते हुए पुनः बंधों का अभ्यास करेंगे। मूल बंध, उड्डियान बंध, जालंधर बंध। इसमें आपका उदर खाली हो जाता है। बाह्य कुंभक में तीनों बंधों का आप अभ्यास कर सकते हैं। हटाने का क्रम धीरे से मूल बंध हटाते हुए, जालंधर बंध हटाते हुए, वापस आएंगे, तीनों बंद, मूल बंद, उड्डियान बंद, जालंधर बंद आप हटाते हैं सामान्य स्थिति में। अनुलोम विलोम व सूर्यभेदी प्राणायाम का अभ्यास आपने किया। अभ्यासों के प्रभावों को महसूस करें। आइए सूर्यभेदी प्राणायाम के अभ्यास के बाद इसके लाभों को जानें। यह अभ्यास शरीर में गर्मी बढ़ाकर व्यक्ति को बहिर्मुखी बनाता है। यह शरीर के सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट करता है, वो मेटाबॉलिज्म रेट को बढ़ाता है। वात रोग, सर्दी जुकाम आदि की समस्या में यह लाभकारी अभ्यास है। अवसाद से ग्रसित या आलसी व्यक्तियों के लिए यह उत्तम अभ्यास है। सूर्यभेदी प्राणायाम के साथ कुछ सावधानियां आपको ध्यान में रखनी है। उच्च रक्तचाप के रोगों, हृदय रोगों को यह अभ्यास नहीं करना चाहिए या सावधानीपूर्वक कुशल चिकित्सक के परामर्श में ही यह अभ्यास करना चाहिए। सिरदर्द या मिर्गी से ग्रसित व्यक्तियों को भी यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। धीरे से आपकी पूरी सजगता आपकी श्वास प्रश्वास पर बनी रहे। इनके लाभों को महसूस करें, प्रभावों को महसूस करें। पूरे शरीर में दिव्य प्राण का संचार प्राणायाम के अभ्यास के बाद। अभ्यास पूरा होने के बाद आपको एकदम उठना नहीं है, आंखें नहीं खोलनी है। कुछ देर श्वास प्रश्वास के प्रति सजग रहें, ऊर्जा को महसूस करें। तत्पश्चात धीरे से चिन्ह मुद्रा हटाते हुए दोनों हथेलियों को आपस में मिलाएं। तेजी के साथ रब करते हुए हथेलियों को गर्म करें, ऊर्जा को महसूस करें। आंखों पर रखें, चेहरे पर लगाएं। आप चाहें तो पूरे शरीर पर लगा सकते हैं, ऊर्जा को महसूस कर सकते हैं। पुनः हथेलियों को रब करते हुए आंखों के ऊपर रखें। धीरे से लंबी गहरी श्वास लें, आंखें खोलते हुए हथेलियां हटाएं। आसन हटाते हुए पद्मासन रिलीज करें। सामान्य स्थिति में आ जाएं, दंडासन की स्थिति में। इसी में आप विश्राम कर सकते हैं। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी। हाथों को घुमाते हुए पीछे की ओर रखें। गर्दन व पूरा शरीर बिल्कुल ढीला।